हेलो, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से मेरे चैनल में। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एकदम बढ़िया और सबकी पसंद, स्पेशली बच्चों की पसंद चाउमीन noodles. तो फिर चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर दो पैकेट noodles के लिए हैं। ये मैंने हक्का noodles लिया है जो मार्केट में आसानी से मिल जाता है। आप चाहे तो दूसरा पैकेट भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हो। आजकल बहुत तरह के ब्रांड के noodles मार्केट में इजीली मिल जाते हैं, बस वही आप ले लीजिए। और मैं इसको क्या करेंगे, पहले हम प्लेट में निकाल करके देख लेंगे, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि ये ज़्यादा दिन के हो जाते हैं तो थोड़े से ख़राब हो जाते हैं, इसलिए आप एक बार इसको प्लेट में निकाल करके ज़रूर देख लीजिए। अभी मैं गैस चला दूँगी और गैस पर रखेंगे एक बड़ा टोप या भगोना, आप जो भी चाहे रख सकते हैं। और इसमें डाल देंगे एक से डेढ़ लीटर पानी। एक से डेढ़ लीटर पानी दो जो हमने पैकेट लिए हैं उसमें काफ़ी हो जाएगा। पानी आप उतना डालिए जिससे कि आपके जो noodles हैं ना वो अच्छे से उसमें डूब जाएं। और मैं डाल दूँगी इसमें नमक स्वाद अनुसार, यानी एक चम्मच डाल देंगे। और इसमें डालूँगी मैं सोया सॉस, एक से डेढ़ चम्मच डाल देंगे। आप सोया सॉस की क्वांटिटी कम ज़्यादा भी कर सकते हो। अभी डाल देंगे एक बड़ा चम्मच हम इसमें तेल और इसको स्पैचुला से इस तरह से मिला लेंगे जिससे कि हमारा नमक घुल जाएगा। और क्या करेंगे, एक बॉयल आने देंगे और उसके बाद तुरंत हम इसमें noodles जो पैकेट हैं हम इसी तरह से डाल देंगे। और जो टूटे हुए noodles हैं ना वो भी हम इसमें डाल देंगे। और इस तरह से अभी हम मिला लेंगे, ऊपर से नीचे कर लेंगे। और ये ज़्यादा देर इसको उबालने में आपको नहीं लगेगी, मुश्किल से तीन से तीन मिनट ज़्यादा से ज़्यादा इसको पकाने में आपको लग जाएगी। आप गैस का फ्लेम मीडियम पर ही रखिए। ये देखिए अभी एकदम हमारे जो noodles हैं ना वो एकदम अलग-अलग खुल गए हैं, यानी खुल गए हैं। दो से तीन मिनट हो गए हैं, मैंने इसको खोल कर ही पकाया है। और इस तरह से हाफ आप इसको हाथ से तोड़ करके देख लीजिए, अगर ये टूट रहा है तो हमारा noodles पक के तैयार हो गया है। अभी मैंने क्या किया है, नीचे एक टोप लिया है, ऊपर चलनी रखी है। उसके बाद जो उबले हुए noodles हैं वो हम डाल देंगे जिससे कि इसका सारा पानी अलग हो जाए। और इस तरह से आप चमचे से ऊपर नीचे कर लीजिए, इससे क्या होगा, जो हमारे noodles हैं वो चिपकेंगे नहीं। आप चाहें तो यहाँ पर भी एक चम्मच तेल डाल करके उसको खिला खिला बना सकते हैं। ये देखिए मेरा तो ऑलरेडी ये चिपक नहीं रहा है, बिल्कुल अलग है। अभी हम क्या करेंगे, गैस पर रखेंगे एक फ्राई पैन और उसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच ऑयल। ऑयल आप कोई सा भी ले सकते हैं, यहाँ पर आप बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हो, पर याद रखिए अगर आप बटर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसमें हमने पहले से ही नमक डाला हुआ है noodles में। और मैं डाल दूँगी दो से तीन लहसुन की कलियाँ जो मैंने बारीक चॉप करके रखी हुई हैं। और ये देखिए मैं डाल दूँगी छोटा एक चम्मच लहसुन घिसा हुआ रखा हुआ था, बस वही डाल दूँगी। और ये देखिए दो हरी मिर्ची मैंने ऐसे कूट के रख ली है, जैसे जो आप अदरक कूटते हैं ना, खल्लड़ और मूसली छोटी होती है, बस उसी तरह से आप थोड़ा सा बस इसी से पीस लीजिए, यानी थोड़ा थोड़ा दरदरा आपको कूट लेना है मिर्ची को। जो उसका जो टेस्ट आएगा ना इसमें वो एकदम अलग ही आएगा।
इसको बच्चे बहुत पसंद करते हैं, वैसे तो ये सबको ही पसंद आती है, लेकिन बच्चे इसको एकदम चटकारे लेके और टेस्ट से खाते हैं। मैं डाल दूँगी एक कटी हुई प्याज, मैंने रफली ऐसे ही काटी है और हाथ से मसल कर इसको डाल देंगे और स्पैचुला से इस तरह से मिला लेंगे। गैस का फ्लेम अभी भी आपको मीडियम पर ही रखना है और जैसे ही हम प्याज को हमें तब तक ही भूनना है जब तक ये सॉफ्ट नहीं हो जाती, ब्राउन हमको बिल्कुल भी नहीं करना है। और अभी मैं डाल दूँगी बारीक कटी हुई पत्ता गोभी। ये सब्ज़ी जो मैं डाल रही हूँ, आप इसमें और भी कोई सब्ज़ियाँ ले सकते हो और सब्ज़ी आप कम ज़्यादा कर सकते हो। मैं यहाँ पर डाल दूँगी गाजर कटी हुई और शिमला मिर्ची कटी हुई। एक मैंने छोटी शिमला मिर्ची ली थी, उसको भी इस तरह से लंबे लंबे टुकड़ों में काट लिया है। देखिए मैंने घिस करके इस्तेमाल नहीं किया है, लंबे टुकड़ों में इसको काट करके तैयार किया है। और ये देखिए जैसे ही हमारा थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाती है गाजर, वैसे ही जो हमने noodles जो बॉईल करके रखे थे वही हम इसमें डाल देंगे और इस तरह से टॉस करते हुए इसको मिला लेंगे। ये देखिए एकदम हमारा स्ट्रीट स्टाइल जैसा चाउमीन noodles बन करके रेडी हो जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, एक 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 ज़रूरी बात, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप ज़रूर से जल्दी से जा कर के उसको सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन के लिए जो बेल आइकन है उसको दबाना ना भूलें, जिससे कि आप मेरा जो भी वीडियो आएगा सबसे पहले देख सकते हैं। और इसको इस तरह से मिलाने के बाद हम अभी क्या करेंगे, ये देखिए noodles मसाला मार्केट में आता है, वैसे तो इसकी कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने बहुत मसाला इसमें डाला है। अगर आप और इसको टेस्टफुली बनाना चाहते हैं तो इस तरह से दो चम्मच इसमें छोटी वाली मसाला डाल दीजिए और पानी इस तरह से छींटे लगाकर इसको मिला लीजिए। ये आप देख पा रहे होंगे कितना देखने में ही इतना सुंदर लग रहा है, तो खाने में तो उससे भी ज़्यादा टेस्टी बना है। और बनकर के भी चार से पाँच मिनट में ये रेडी हो जाता है। ये देखिए एक एक अलग अलग हमारा noodles का जो पीस है वो एकदम अलग अलग दिख रहा है आपको। ये देखिए मैं आपको अच्छे से दिखा देती हूँ, बिल्कुल अलग अलग लग रहा है। और ये लीजिए तैयार हो गया हमारा streetstyle Chowmein noodles. ये देखिए आप देख पा रहे होंगे कितना अच्छा देखने में भी बहुत ही सुंदर लग रहा है। तो और इसको आप कभी भी इंजॉय कर सकते हो, बच्चों को तो ये हर टाइम पसंद आता है, सुबह दोपहर शाम कभी भी आप इसको बना करके घर में खा सकते हो। घर में ही सारी चीज़ें मिल जाती हैं इसकी और ये बन करके फटाफट से तैयार हो जाता है। तो फिर फ्रेंड्स आप भी इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं, खाएं और मैं अपने अनुभव मुझे ज़रूर शेयर करें। Thank you.